गूड मॉर्निंग प्रेंट्स कैसे हो आप लोग दभी देख लो मॉर्निंग का सुवका दस बज रहा है और यहां पर आप लोग देख सकते मेरा बैग बगर सब निकल गया है तो यह सब रखा हुआ था भी सब निकाली हूं मैं देख रही हूँ और यह जो बड़ा वला पैक कि इधर उसको मैं कपड में बांद के रखी थी क्यूंकि गंदा हो जाता है फिर भी यह बहुत गंदा हुआ है Kensimini taking going कि जाप करेंगे निक आप उन की एंसे नहीं ले जालने लाइक इसको मैं देखी है उनकी समान के हो तो बैग और नियू है भी हमने लिया उसके बाद से गाउ ही नहीं गए तो एसे रखा हुआ था और इसके बाद एक बैगे सब निकाल के रखी हूँ तो यह तो नियू है वह धोना नहीं पड़ेगा बट ए और एक दो धोना पड़ेगा देख सकते हैं जन्दा लगा हुआ है के लिए वैसे तो यह अंदर वगरा से क्लीन था बट बाहर से धूल वगरा पड़ गया था इस पे तो मैं सोची कि अभी इसको क्लीन कर देती हूँ कि ऐसे तो कप्रे इसमें रख नहीं सकते मन नहीं मानता वैसे ट्रेन में जाने के बाद फिर से गंदा हो जाता है लेकिन उपर से धूल पड़ा हुआ था जम गया हुआ था कपड़े से भी साफ नहीं हुआ तो मैं इसको सोची कि नहीं दोही देती हूँ तो फ्रेस हो जाएगा तो अभी यहां पे मैं छट पे लेके आई हूँ और बात्रूम में जगा कम रहता है तो बात्रूम में अच्छ से न बनाती नहीं हूँ लेकिन मैं घर में नाइटी पहनती हूँ तो मुझे काम करने में थोरा से फ्री लगता है अच्छा लगता है नाइटी में इसके बज़े से मैं चेंज नहीं कि कपरे इसी में वीडियो बना रही हूँ तो इसको मैं दोह के अच्छे से सब क्लीन कर देती क्योंकि पैकिंग का पूरा समान में बाहर निकाल के रखी हुई हूँ तो यह अभी धोके मैं इसको सुखने के लिए डालती हूँ तो अभी यहां पे मेरा बैग बगरे धोके रख दी हूँ तो इसके बादे देख लीजिए चट पे मैं यहां पे जो मेरा निम्बू का पेर है उसको मैं आप लोगों को दिखा रही थी और यह वी साल है मेरा वो सूट कर रहा है मैं उसको बोली थी सूट करो उसका तो वही अच्छे निम्बू आए हुए इसमें चोटा सा पेर है बट मैं खडीद के लगाई हूँ इसका नरस्वरी का निम्बू है तो यह देख लीजिए कितने अच्छे अर्चे और बड़े बड़े निम्बू आए है बट अभी रस नहीं है इसमें तोरने लाइक नहीं है तो मै बोली कि आप लोगो को दिखाती हूँ क्योंकि बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं चत पे जाती हूँ तो बार बार इसको देखती रहती हूँ जागती रहती हूँ कि इतना प्यारा लगता है न और कितने निम्बू आ गए कौन बड़ा हो रहा है नए-नए कली दे रहे कि अच्छा लगता है अपने घर पे कुछ भी बाग बगी चा लगा और कुछ सबजी हो फॉल हो यह सब आ जाए तो बहुत अच्छा लगता है बहुत खुजी होती है उसके बाद मैं यहां पे आ गई हो नीचे और यहां पे थोड़ा क्लीनिंग का समान निकाल रही हूँ मैं म trap क्लीनिंग का बोली तो दीवाली में जो लगायए यहां पर अकास कैंदिल वगरए तो अभी उइसे ही था तो अब तो सब क्लीन करना पड़ेगा साफ करना पड़ेगा नया लगाना पड़ेगा तो भी बिसाल को बोले थी कि ये बलकनी में सब लगा हुआ है तो सब निकाल दो जिक निकाल के फिर साफ कर दूंगी तो फिर अभी निव आएगा तो निव लगाया जाएगा इसमें तो ही भी साले यहां पे निकाल रहा था सब और धागा तूट रहा था तो मैं इसको बोल लए थी कि दागा मत कि निकालो तो भोला कि ठीके मैं बाद में कट करता हूँ और यहां पे देखें मेरा मनी प्लांट है जो कि बहुत अच्छा ग्रो किया है और कितना दूर तक अभी फैल गया है मनी प्लांट हो देख लीजे कितना अच्छा दिक रहें भी और बलकनी में इसे पेर पोधे पजर लग को नीचे टार्वालिय। है तो अव यहां पर धैंपढ दरवाजें प्रहांने, में दू को कि कॲि का धर्वाक मांदम मोर्मा कौनियतBa तो इसके वज़ा से भी निकाल के फिर से साप सफाई करना पड़ेगा और चौकट है दर्वाजा है यह सब तो सब पानी से पोचना पड़ेगा इसलिए और अभी यह सूख गया था फूल तो थोड़ा-थोड़ा हवा चलता था तो ऐसे तूट-टूट के नीचे गिरता भी अभी मैं इसको बोली हो कि इस लगे हाथ इसको भी निकाल के सब हटा दो क्योंकि यह भी दोपोच के सब साफ करना ही परेगा और फिर नया वाला फिर माला लगेगा दिवाली के दिन तो अभी यह भी यहाँ पे निकाल रहा है तो यह देख लिजे यहाँ पे मेरा साफ सफ हाई ऐसे ही कुछ चाल हुए तो चलिए मैं वीडियो का यहीं पे इंड करूंगी आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक करिए सब्सक्राइब करिए सेयर करिए थैंक यू